Hello and welcome to the channel Ensure Civil Services. मेरा नाम है सौरभ यादव और आप देखने जा रहे हैं आज लेक्चर नंबर फोर, जिसमें हम लोग कुछ दस क्वेश्चन जो महत्वपूर्ण दस क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश से रिलेटेड, उसको हम लोग यहाँ पर देखेंगे। हम लोग ऑलरेडी तीन लेक्चर कवर कर चुके हैं, आज चौथा लेक्चर होगा। उत्तर प्रदेश का लेक्चर जो होगा, अभी दो तीन लेक्चर और आएँगे, उसके बाद हम लोग जियोग्राफी के लेक्चर को कवर करेंगे, भूगोल के लेक्चर कवर करेंगे, जिसमें बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन, टॉप टेन क्वेश्चंस को रखा जाएगा, जो आपके आने वाले एग्जाम में बहुत ही संभावनाएँ जिनकी है कि आ सकते हैं, और डिस्कस किया जाएगा। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी हैं उनको भी। तो चलिए देखते हैं आज के क्वेश्चंस जो हैं, दस क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन है यहाँ पर आपको नंबर एक क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में स्वदेशी पशुओं के संरक्षण एवं संवर्धन हेतु किस जिले में गोकुल ग्राम की स्थापना की गई है? ये करंट का क्वेश्चन है। तो कहाँ पर गोकुल ग्राम की स्थापना की गई है? तो ये की गई है वाराणसी में, वाराणसी में, याद रखिएगा। और एक क्वेश्चन है आप लोगों के लिए कि गोकुल पुरस्कार, गोकुल पुरस्कार इसी प्रकार से रिलेटेड है। गोकुल पुरस्कार याद रखिएगा, गोकुल पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? शायद एशिया पारफो मेंस के एग्ज़ाम में 2018 या 17 में ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। विश्व मत्स्यिकी दिवस, विश्व मत्स्यिकी दिवस 2020 के अवसर पर किस राज्य को बेस्ट इनलैंड स्टेट हेतु प्रथम पुरस्कार दिया गया है? तो बेस्ट इनलैंड स्टेट हेतु प्रथम पुरस्कार दिया गया है विश्व मत्स्यिकी मतलब वर्ल्ड फिशरीज डे 2020 के अवसर पर। तो वर्ल्ड फिशरीज डे कब कब होता है? तो वर्ल्ड फिशरीज डे होता है 21 नवंबर को। याद रखिएगा, दिवस से क्वेश्चन कम से कम एक या दो क्वेश्चन जरूर आएँगे समीक्षा अधिकारी में। तो जितने महत्वपूर्ण दिवस हैं उनको अच्छे तरीके से उसको देख लीजिए। हो सके तो सभी दिवस की, सभी दिवस नहीं जो महत्वपूर्ण है, जैसे कि विश्व वन्य जीव दिवस, विश्व पर्यावरण दिवस, विश्व वर्ल्ड वाटर डे हो गया, और वर्ल्ड अर्थ डे, विश्व forest day, world lion day, world tiger day, world toilet day, ठीक है, और राष्ट्रीय गणित दिवस भी होता है, राष्ट्रीय किसान दिवस होता है, और मानवाधिकार दिवस है। ये सब जितने भी दिवस हैं इसकी थीम को आप एक पेज पर नोट कर लीजिए, थीम को भी लिख लीजिए कब है, और बार-बार देखते रहिए। दो दो तीन, दो दो तीन तीन क्वेश्चन अगर आ गया तो आपका आसानी से आप प्लस कर जाएंगे। इस समय अभी UPPSC का प्री का पेपर हुआ है, सभी लोग अच्छे तरीके से करंट अफेयर तैयार कर चुके हैं, सब लोग जीएस तैयार कर चुके हैं, बस रिवीजन कर रहे हैं। तो इसलिए हल्के में मत लीजिए कि समीक्षा अधिकारी बहुत नॉर्मली आसानी से निकल जाएगा। हल्के में लेंगे तो फिर आप कट ऑफ देखेंगे, कट ऑफ इस बार हाई जाएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। तो विश्व मत्स्यिकी दिवस 21 नवंबर, 21 नवंबर को होता है। 21 नवंबर के अवसर पर बेस्ट इनलैंड स्टेट हेतु प्रथम पुरस्कार दिया गया है उत्तर प्रदेश को, याद रखिएगा। ओके, अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में मयूर संरक्षण केंद्र, हमने लेक्चर में भी बताया है मयूर संरक्षण केंद्र। हमारा लेक्चर देखने के बाद एक लोग थे जीआईसी प्रवक्ता, उन्होंने दिया और वो गलत करके आए। तो मयूर संरक्षण केंद्र कहाँ पर है? मथुरा। मथुरा, मयूर, म से मयूर, म से मथुरा, याद रखिएगा। महाराजगंज ना मारिएगा कि म से महाराजगंज मारे अगर ऑप्शन हो तो म से मयूरगंज, म से मथुरा, मथुरा। आगरा और मथुरा जब हम उत्तर प्रदेश का लेक्चर पढ़ा रहे थे हमने ट्रिक बताई थी आम। तो आगरा, आगरा जो है एमपी के साथ, मध्य प्रदेश के साथ बॉर्डर शेयर करता है और राजस्थान के साथ बॉर्डर शेयर करता है। और मथुरा जो है, मथुरा हरियाणा के साथ बॉर्डर शेयर करता है, हरियाणा के साथ बॉर्डर शेयर करता है और राजस्थान के साथ बॉर्डर शेयर करता है, ठीक है। तो हमने बताया था आम, दो ऐसे राज्य हैं, दो ऐसे डिस्ट्रिक्ट हैं उत्तर प्रदेश के जो राजस्थान के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं। तो ये थे आगरा और मथुरा, याद रखिएगा। तो मथुरा में मयूर संरक्षण केंद्र स्थापित किया जा रहा है, या उसकी स्थापना हो चुकी है इस समय, ठीक है। मयूर मतलब मोर के संरक्षण के लिए, ठीक। प्रदेश में शहीद अशफाक उल्लाह खान उद्यान का निर्माण किस स्थान पर किया गया है? शहीद अशफाक उल्लाह खान उद्यान का निर्माण किस स्थान पर किया गया है? आज की डेट में आपको पता है कि काकोरी ट्रे, काकोरी कांड का नाम परिवर्तित करके रख दिया गया है Kakori train action, Kakori train action. तो ये इससे क्वेश्चन आने की बहुत ज़्यादा संभावना है। इसी पे इसी से रिलेटेड एक और आगे क्वेश्चन है रखा गया तो वहाँ पर देखेंगे। तो शहीद अशफाक उल्लाह खां उद्यान का निर्माण किस स्थान पर किया गया है? तो वह स्थान है गोरखपुर, गोरखपुर। और शहीद अशफाक उल्लाह खान को काकोरी ट्रेन एक्शन जो नौ, नौ अगस्त 1925 को जो हुआ था, उसके लिए कहाँ पर फांसी दी गई थी? तो इनको फांसी दी गई थी अयोध्या में, अयोध्या में फांसी दी गई थी शहीद अशफाक उल्लाह खान को। ओके, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आने की बहुत संभावना है। प्रदेश में गौरा हरदो वन विहार पार्क का विकास किस स्थान पर किया जा रहा है? Gaura Hardo one Vihar park, Gaura Hardo one Vihar park, तो जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जो संपूर्ण उत्तर प्रदेश के लेक्चर में बताया गया है, और, और भी जो जैसे टाइगर रिजर्व है उत्तर प्रदेश में, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बर्ड सेंचुरी है, वेटलैंड है, इसको आप लोग एकदम रट डालिए, ट्रिक बना के रट डालिए। कुछ ट्रिक्स भी हम बताए थे, जैसे हमने बताया था महल, तो महल बताए थे कि महावीर स्वामी ललितपुर, ललितपुर ज़िले में महावीर स्वामी वन्यजीव विहार ललितपुर में है। चंद्रशेखर आज़ाद बर्ड सेंचुरी कहाँ पर है? तो <coughs> वह उन्नाव में है, ठीक है। तो इस प्रकार के जो भी हैं सब रट डालिए, एक दो क्वेश्चन यहाँ से आने की पूरी संभावना है। टाइगर रिजर्व की बात करें तो उत्तर प्रदेश में तीन टाइगर रिजर्व हैं। पहला टाइगर रिजर्व है Dudhwa national, Dudhwa national park और टाइगर रिजर्व, तो यह कहाँ पर है? लखीमपुर खीरी में। दूसरा है tiger reserve Pilibhit tiger reserve, Pilibhit जिले में पीलीभीत टाइगर रिजर्व, इसको याद करने की जरूरत नहीं, बस याद रखिए तीन टाइगर रिजर्व हैं। तीसरा है बिजनौर में अमनगढ़, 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 ठीक है। <coughs> तो याद रखिए तीन टाइगर रिजर्व हैं। उत्तर प्रदेश में जो टाइगर सेंसस हुआ था 2018, इंडिया में जो टाइगर सेंसस 2018 में हुआ था, उसके अनुसार उत्तर प्रदेश में 173 टाइगर हैं। और पीलीभीत टाइगर रिजर्व जो है उसको टी एक्स टू अवार्ड भी दिया जा चुका है। टाइगर की पॉपुलेशन डबल, यहाँ पर डबल हो गई, इसलिए इसको टी एक्स टू अवार्ड भी दिया जा चुका है, ठीक है। तो याद रखिएगा एक सौ तिहत्तर टाइगर रिजर्व हैं, टाइगर्स हैं, टाइगर की संख्या उत्तर प्रदेश में एक सौ तिहत्तर है। और इसी से याद कर लीजिए कि प्रोजेक्ट टाइगर उन्नीस सौ तिहत्तर में शुरू हुआ था, प्रोजेक्ट टाइगर, ठीक है, उन्नीस सौ तिहत्तर में शुरू हुआ था। प्रोजेक्ट एलिफेंट उन्नीस सौ बानवे में शुरू हुआ है। इस प्रकार से क्वेश्चन आते हैं, हमेशा आते हैं। दो हज़ार उन्नीस पी सी एस में, दो हज़ार बीस पी सी एस में, बस दो हज़ार इक्कीस पी सी एस में नहीं आया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हाँ हमने गौरा हरदो वन, वन विहार पार्क देख रहे थे, तो गौरा हरदो वन विहार पार्क कहाँ पर स्थित है, कहाँ पर निर्माण हो रहा है इसका? तो यह आजमगढ़ में इसका निर्माण हो रहा है। कहाँ पर? आजमगढ़, उत्तर प्रदेश का एक जिला आजमगढ़, जहाँ पर इसका निर्माण हो रहा है, पूर्वांचल के अंतर्गत ये आता है, ठीक है। ये आजमगढ़ जो आपको मिल जाएगा, वाराणसी, वाराणसी हो गया, और उधर गोरखपुर, गोरखपुर के आसपास ही है अम्बेडकर नगर, उस साइड है, ठीक है, पूर्वी उत्तर प्रदेश में। तो गौरा हरदो वन विहार पार्क कहाँ पे है? यह आजमगढ़ में आने की संभावना है। आप लोग wild life sanctuary, bird sanctuary, tiger reserve, ये सब वेटलैंड्स, वेटलैंड्स पे क्वेश्चन पीसीएस प्री में इस बार पूछा गया है, आएगा फिर आएगा, समीक्षा अधिकारी में तो आएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर छः, छठवां क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक दूध देने वाली गाय कौन सी है? तो वह है साहिवाल। यहाँ क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, कौन सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर जो है कि सभी सुमेलित हैं, बस क्वेश्चन बना दिया गया है। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक दूध देने वाली गाय है साहिवाल गाय। भारत में सर्वाधिक दूध देने वाली गाय है गिर गाय, गिर गुजरात की। और विश्व में सर्वाधिक दूध देने वाली गाय है होलिस्टीन फ्रीजियन, होलिस्टीन फ्रीजियन, याद रखिएगा ये न्यूज़ में था थोड़ा। तो उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक दूध देने वाली गाय साहिवाल गाय, भारत में सर्वाधिक दूध देने वाली गाय गिर गाय, गिर, ठीक है। विश्व में सर्वाधिक दूध देने वाली गाय है होलिस्टीन फ्रीजियन। और दूध की रानी कहा जाता है जमुना पारी बकरी को, जमुना पारी बकरी को सर्वाधिक दूध देती है, मतलब बकरी में सबसे ज़्यादा दूध देती है यही। तो आपके लिए है एक क्वेश्चन कि केंद्रीय बकरी संस्थान कहाँ पर है, केंद्रीय बकरी संस्थान कहाँ पर है, एक क्वेश्चन आप लोग कमेंट जरूर करिएगा। कुछ ही लोग कमेंट करते हैं, अफरोज इतरात हो गई, और एक लोग और स्नो बियर करके वो भी, और दो चार लोग और हैं जो कमेंट करते हैं रेगुलर, बाकी लोग तो बस देख के निकल लेते हैं, कमेंट नहीं करते हैं। कमेंट करते रहिए, यहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं, आएंगे क्वेश्चन, ठीक है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको देख लीजिएगा आप लोग, स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसको याद कर डालिए, ठीक है। अगला है उत्तर प्रदेश में कछुआ अभ्यारण्य स्थित है, कहाँ पर स्थित है कछुआ अभ्यारण्य? उत्तर प्रदेश में कछुआ अभ्यारण्य स्थित है वाराणसी में। और अभी करंट में चल रहा है कि कछुआ का एक संरक्षण किया जा रहा है कहाँ पे? प्रयागराज की मेजा तहसील, मेजा तहसील है प्रयागराज में है, वहीं पर गंगा नदी के किनारे कछुआ को संरक्षित किया जाएगा, तो वो भी याद रखिएगा, करंट में ये है, अभी न्यूज़ में है, ठीक। तो वाराणसी में ये हो जाएगा और दूसरा कहाँ पर? प्रयागराज में।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट, ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। यहाँ से एक क्वेश्चन आता ही है, हमेशा आता है, अब इस बार भी आ सकता है। यहाँ से सीधे ये पहल एक ही पूछा जा सकता है कि नरेंद्र देव कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कहाँ है, या फिर चारों पूछ दिए जाएंगे, मिलान करने के लिए दे दिया जाए कि मिलाइए, इसको सुमेलित करिए। तो यहाँ पर देखिए कि निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है। यहाँ पर चार दिए हैं और सभी सुमेलित हैं। तो याद रखिएगा नरेंद्र देव कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय अयोध्या में है, सरदार वल्लभ भाई पटेल मेरठ में, सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय मेरठ में, मेरठ वही जिला है जो खेल के सामान के लिए फेमस है। यहाँ पर मेजर ध्यानचंद खेल यूनिवर्सिटी खेल विश्वविद्यालय बनेगा, मेरठ ध्यानचंद, ये भी न्यूज़ में है। चंद्रशेखर आज़ाद कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कानपुर में है, चंद्रशेखर आज़ाद कानपुर में है। और कानपुर और लखनऊ के बीच में जिला पड़ता है उन्नाव, उन्नाव में है चंद्रशेखर आज़ाद, मतलब उन्नाव में है कि एक है उन्नाव में चंद्रशेखर आज़ाद पक्षी विहार, एक वेटलैंड भी है, याद रखिएगा। वे है कहाँ पे, उन्नाव में है। तो चंद्रशेखर आज़ाद कृषि और प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कानपुर में, कृषि वाला कानपुर में Chandrashekhar Azad. Sam Higginbottom institute of agriculture technology and sciences, Sam Higginbottom institute of agriculture technology and sciences, ये प्रयागराज में। यहाँ चारों सही हैं, ये प्रयागराज में, याद रखिएगा। ये डीम्ड विश्वविद्यालय, डीम्ड यूनिवर्सिटी है। डीम्ड मतलब कौन, कैसी यूनिवर्सिटी होती है कि मतलब इनको आने वाले समय में यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया जा सकता है, अभी यूनिवर्सिटी का दर्जा नहीं दिया गया है। तो Sam Higginbottom institute of agriculture technology and sciences कहाँ पर है, प्रयागराज में है, याद रखिएगा। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए, याद कर लीजिए, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? अभी हम बता रहे थे शहीद अशफाक उल्ला खां उद्यान कहाँ पे बना है, तो शहीद अशफाक उल्ला खां उद्यान बना है कहाँ पर, ये बना है गोरखपुर में, गोरखपुर में। और गोरखपुर में एक आयुष विश्वविद्यालय बना है, आयुष विश्वविद्यालय बना है, उसका नाम क्या है उसको आप लोग कमेंट करिएगा। तो शहीद अशफाक उल्ला खान कहाँ पे, अयोध्या, शहीद अशफाक उल्ला खान उद्यान कहाँ पे बना है, तो वो बना है गोरखपुर में, गोरखपुर में। लेकिन इनको फांसी कहाँ पर दी गई थी, तो अयोध्या में फांसी दी गई थी। जो काकोरी ट्रेन एक्शन हुआ था उसमें इन लोग चार लोगों को फांसी दी गई थी। कहाँ कहाँ पर इन लोगों को फांसी दी गई थी, यहाँ से क्वेश्चन बनेगा क्योंकि अभी ये करंट में था, न्यूज़ में चल रहा था, तो <coughs> क्वेश्चन आने की ज़्यादा संभावना है। रोशन लाल, रोशन लाल, रोशन लाल नैनी प्रयागराज, न से नैनी, नैनी तो पता ही है प्रयागराज, तो रोशन लाल नैनी प्रयागराज। अशफाकुल्ला खान को फांसी गोरखपुर में, अशफाकुल्ला खान को फांसी सॉरी अयोध्या में, और रोशन लाल को नैनी प्रयागराज में। राजेंद्र लाहिड़ी, राजेंद्र लाहिड़ी, राजेंद्र लाहिड़ी को गोंडा में, राजेंद्र लाहिड़ी को गोंडा में फांसी दी गई। लाहिड़ी, यहाँ पे ड आपको दिखेगा, राजेंद्र लाहिड़ी को फांसी कहाँ पर दी गई, तो ये दी गई गोंडा में, याद रखिए गोंडा, गोंडा बस्ती के पास जिला है गोंडा, गोरखपुर के पास है। राम प्रसाद बिस्मिल को फांसी दी गई गोरखपुर में, राम प्रसाद बिस्मिल को फांसी दी गई गोरखपुर में। ओके, तो इसको याद कर लीजिएगा, ये भी बहुत प्रोबेबल क्वेश्चन है, हिस्ट्री में भी, हिस्ट्री का भी मान सकते हैं, करंट का भी मान सकते हैं, करंट में चल रहा है अभी, न्यूज़ में था। ओके, अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में भारत का पहला Indian Institute of Heritage, Indian Institute of Heritage खोला जा रहा है? तो वो कहाँ पर? नोएडा में। नोएडा में, याद रखिएगा। सरस आजीविका मेला क्वेश्चन पूछ चुका है। सरस आजीविका मेला कहाँ पर? सरस आजीविका मेला अभी कहाँ पे हुआ था? तो ये हुआ था नोएडा में ही, नोएडा में, गौतम बुद्ध नगर, नोएडा। नोएडा का फुल फॉर्म क्या है? न्यू ओखला। नोएडा का full form new Okhla industrial development authority, याद रखिएगा। नोएडा गौतम बुद्ध नगर जिले में है, याद रखिएगा। तो ये नोएडा में हुआ। तो इसी प्रकार से जैसे इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ हेरिटेज बन रही है, जनजाति संग्रहालय कहाँ पर बनाए जा रहे हैं उत्तर प्रदेश में, इसको आप लोग कमेंट करिएगा, जनजाति संग्रहालय। दूसरा क्वेश्चन है स्वतंत्रता संग्रहालय, स्वतंत्रता संग्रहालय, स्वतंत्रता संग्रहालय उत्तर प्रदेश में कहाँ बनाएगा, कहाँ बनेगा जनजाति संग्रहालय, इसको भी आप लोग कमेंट करिएगा। फिर मिलते हैं आपसे अगले लेक्चर में, बहुत बहुत धन्यवाद।